नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। रुक करेंगे Uttarakhand की खबरों का। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत हरिद्वार के ऋषिकुल राजकीय आयुर्वेदिक महाविद्यालय के ऑडिटोरियम में 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मशरूम महोत्सव कार्यक्रम का सोमवार को आगाज हो चुका है। इसमें विदेशों में मशरूम उत्पादन करने की जानकारी काश्तकारों को दी जाएगी। 18 से 20 अक्टूबर तक चलने वाले इस महोत्सव में मशरूम उत्पादों की प्रदर्शनी करने के लिए 40 से ज्यादा स्टॉल लगाए गए हैं। साथ ही थाईलैंड, मलेशिया और जापान में मशरूम उत्पादनों के नवीनतम तकनीक के माध्यम से प्रस्तुतिकरण कर लोगों को लाभ भी दिया जाएगा। उद्यान और प्रसंस्करण विभाग के निर्देशक डॉक्टर हेमेंद्र सिंह बजेवा ने बताया है कि उद्यान विभाग के तहत जनपदों में कार्य कर रहे 100 से ज्यादा सहायक विकास अधिकारियों को प्रशिक्षित कर मशरूम विशेषज्ञ बनाया जाएगा। साथ ही Uttarakhand के 20,000 युवाओं को इससे रोजगार दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य उद्यम उन्नयन योजना से मशरूम के किसानों को बैंक लोन में 35% लाभ भी दिया जा सकता है।
ग्रीन्स के नाम से प्लांट है, बहादराबाद से आगे रोहाल के गांव में है हमारा। ये हमारा फिलहाल हमने एट प्रेजेंट 4 रूम्स लगा रखे हैं और हमारा एक रूम 2000 बैग्स की कैपेसिटी का है और इसमें हमारा प्रोडक्शन अच्छा चल रहा है काफ़ी। हम अपना कंपोस्ट खुद ही प्रिपेयर करते हैं, स्पॉन हम बाहर से परचेज करते हैं और क्वालिटी आप हमारे मशरूम की देख ही सकते हैं। ये एक्चुअली बहुत ही न्यूट्रिशियस फूड है हमारा, हमें इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा है। हमसे इसकी तरफ जाना चाहिए हमें, क्योंकि हम India अभी तक 1% में भी नहीं आया है जो प्रोडक्शन वर्ल्ड का प्रोडक्शन हो रहा है, और चाइना हमारा 86% में वर्ल्ड का प्रोडक्शन जो कर रहा है, तो हमें इसकी तरफ जाना चाहिए।
इसका सबसे बड़ा उद्देश्य तो यही है कि रोजगार की अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट की जाएँ। हमारे जो युवक हैं जो बेरोजगार घूम रहे हैं और Uttarakhand में जो पलायन लगातार पलायन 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 के नाम से जो है वो बहुत बड़ा वर्ड आ चुका है भी पलायन जो हो रहा है, तो पलायन को रोकने का सबसे बढ़िया साधन जो है मेरे को ये लगता है कि भी मशरूम है। तो हमने इंटरनेशनल मशरूम फेस्टिवल 3 दिन का रखा हुआ है, तो इसमें हमारे नौजवान युवकों को, हमारे किसान भाइयों को और जो ऑलरेडी काम कर रहे हैं, जिनको प्रॉब्लम्स आ रही हैं, किसी को मार्केटिंग की प्रॉब्लम आ रही है, किसी को प्रोडक्शन की प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे को लगता है कि एक प्लेटफॉर्म ऐसा दिया गया है, एक ही छतरी के नीचे, एक ही अम्ब्रेला के नीचे जो है सारी समस्याओं का समाधान इसमें किया जा रहा है। तो मेरे को लगता है कि जो ये मशरूम फेस्टिवल है आने वाले समय में मील का पत्थर साबित होगा और हमारे Uttarakhand के लिए अभी हम 7वें नंबर पे हैं कंट्री में, हम प्रोडक्शन में भी बहुत आगे आएंगे, क्वालिटी में भी बहुत आगे आएंगे और ख़ासतौर से इसकी जो न्यूट्रिटिव वैल्यू है उसमें भी जो है हम बहुत ज़्यादा लीड लेंगे। ताकि हम जैसे शिटाके मशरूम की बात हो रही है तो शिटाके मशरूम के बारे में बहुत डिटेल में बताया जा रहा है।
प्रोसेसिंग के बारे में बताया जा रहा है, क्योंकि पेरिशेबल है, ख़राबी हो सकती है, तो इसको प्रोसेसिंग में कैसे यूज़ किया जा सकता है।
सितारगंज में रविवार की शाम से ही रुक रुक कर हो रही बारिश से क्षेत्र में व्यापक जल भराव हो गया है, जिससे किसानों की तैयार धान की फसल प्रभावित हो रही है। मंडी में सैकड़ों ट्रॉली ढकी होने के बाद भी हजारों क्विंटल धान भीग गया। वहीं सहकारी क्रय विक्रय समिति में धान की खरीद न होने से किसानों का कहना है कि समिति ने समय पर धान की खरीद की होती तो उनका धान खराब नहीं होता। बता दें कि रविवार की शाम से क्षेत्र में हो रही बारिश से नगर के Khatima road, jail camp road और कीछा रोड पर व्यापक जल भराव हो रखा है। इसके साथ ही उप जिलाधिकारी कार्यालय और तहसील परिसर भी जलमग्न हो गए हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं सितारगंज की, जहां पर तेज बारिश की वजह से किसानों पर असर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। उनका कई क्विंटल अनाज जो है वो पूरी तरह से बर्बाद हो गया है। कई क्विंटल धान भी यहाँ पर बारिश में भीग गया है। वहीं उन्होंने आरोप लगाया है कि अगर समय से रहते उनका धान खरीद लिया गया होता तो उनकी फसलें और उनका धान बुरी तरह से प्रभावित नहीं होता।
ये बहुत ही कहर बरपा है। ये जो कुदरत की मार है किसानों, किसान तो हर तरीके से मर ही रहा है, गवर्नमेंट भी मार रही है, अब बाकी जो ये कुदरत की मार है। अभी तो ये देखिए धान, ये आपको दिख ही रहा होगा किसानों का कैसे पड़ा है। सरकार की तरफ से भी कोई व्यवस्था नहीं है। और मंडी, अगर ये धान यहाँ पर नहीं पड़ा होता, अगर सरकारी खरीद टाइम से हो गई होती तो ये धान यहाँ पर ऐसे मंडी में ख़राब नहीं हो रहा होता। किसान तो वैसे ही बर्बाद हो चुका है। खेतों में जाके देखिए इस टाइम जो इतना इतना पानी खड़ा हुआ है धान के ऊपर, बताइए किसान क्या करेगा। अब जो ये कहते थे कि फसल बीमा योजना है, अब देखेंगे ना कि वो फसल बीमा योजना हमें कितनी मिलती है। कुछ नहीं है जी, किसान बर्बाद होने के कगार पे है। किसान का कोई सुध लेने वाला नहीं है। अब बताइए ये धान का क्या होगा जो ऐसे पड़ा है, ये खराब हो गया समझ लीजिए, ये जम जाएगा, उग जाएगा। हर तरीके से देख के हमें रोना आता है, देखते हैं हम जब चारों तरफ धान ही धान पड़ा हुआ है। हम तो बर्बाद हो चुके हैं, लुट चुके हैं। कोई सरकार की नीति नहीं है, कुछ नहीं है। किसान तो क्या कहें, हम ज़्यादा कुछ कह ही नहीं सकते इस टाइम। तो हमारा जो हृदय रो रहा है, क्या करें।
कौन कसूर?
इसमें कसूरवार सरकार है, प्रशासन है। क्यों नहीं यहाँ से टाइम से खरीद चालू होती है? और जहाँ हर कच्चे आड़तियों के जरिए 701 आड़ती के जरिए 700 क्विंटल रोज की खरीद है, लेकिन सारी प्रशासन की, सरकार की मिली भगत से पूरे दिन में यहाँ पर खरीद कुल 50 ट्रालियों की होती है। बाकी तो 4-4 दिन से यहाँ 5-5 दिन से ट्राली लेके किसान खड़ा है, फड़ पे डाल के सुखाने को मजबूर है क्योंकि गर्म हो जा रहा है। क्या करें, कहीं ना कहीं किसानों को परेशान करने की नीति है सरकार की। 10 महीने से किसान सड़कों पर आंदोलित है, फिर भी ये तानाशाही सरकार अंधी बहरी गूंगी हो चुकी है जो सुनने को तैयार नहीं है। बताइए क्या करेगा किसान, कहाँ जाएगा।
सितारगंज में आम आदमी पार्टी के जिला महामंत्री विशन दत्त जोशी ने अचानक हुई बारिश से हुए जलभराव से क्षेत्र के किसानों के कच्चे मकानों और फसल को हुए क्षति का मुआवजा देने की मांग की है। उन्होंने इस मामले में उप जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कहा गया है कि रविवार की शाम से लगातार हो रही बारिश से सितारगंज और आसपास के क्षेत्रों में धान की फसल को काफी नुकसान पहुंचा है। बरसात के साथ ही तेज हवा चलने से खेतों में खड़ी फसल भी पूरी तरह से बिछ गई है और पूरी तरह जलमग्न हो गई है। ऐसे में किसानों के समक्ष भुखमरी का संकट आने की आशंका है। खेतों के साथ ही कच्चे घरों को भी नुकसान हुआ है। मटर और सरसों की बुआई चल रही थी, इन फसलों को भी क्षति पहुंच रही है। ज्ञापन में समस्या बताते हुए मांग की गई है कि पीड़ितों की फसलों और घरों का सर्वे कर उचित मुआवजा दिया जाए। आपको बता दें कि Uttarakhand के कई इलाकों में 2 दिन से लगातार तेज बारिश हो रही है, जिसकी वजह से किसानों को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। जहां उनकी खड़ी फसलें पूरी तरह से जमींदोज हो गई है, वहीं बुआई भी समय पर थी, लेकिन उसके बावजूद वो बुआई नहीं कर पाए हैं।
आज जिला प्रशासन द्वारा आज मौखिक आदेश अनुसार 17 व 18 को समस्त क्या कहते हैं ज़िले में भारी आपदा और भूस्खलन होने की संभावना है। इसलिए हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं कि 17 व 18 को क्या कहते हैं यात्रा कम करें, जिससे कि जान माल की हानि ना हो।
चमोली के पास बद्रीनाथ सड़क पर वाहन दुर्घटनाग्रस्त हो गया, जिसके बाद स्थानीय लोग और पुलिस मौके पर पहुंचे, जिसके बाद पुलिस और स्थानीय लोगों की मदद से घायलों का रेस्क्यू किया गया। जानकारी के मुताबिक दुर्घटना में 2 लोगों की मौत हो गई है। वहीं पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि यहाँ पर रेस्क्यू किया गया। जानकारी के मुताबिक दुर्घटना में 2 लोगों की जान चली गई। वहीं पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। तो वहीं नैनीताल में मौसम वैज्ञानिक की भविष्यवाणी को देखते हुए जिला प्रशासन ने लाउडस्पीकर के जरिए आम जनमानस के साथ ही पर्यटकों से अनुरोध किया है कि 17 और 18 अक्टूबर को भारी आपदा और भूस्खलन होने की संभावना जताई जा रही है, जिसके चलते सभी लोग बेवजह इधर उधर की सैर ना करें। तो चमोली की तस्वीरें, दुर्घटना में 2 लोगों की जान चली गई। आपको ये तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि जो लोग घायल थे उन्हें रेस्क्यू कर बाहर निकाला गया है। वहीं नैनीताल में मौसम विभाग लगातार ये कहता हुआ नजर आ रहा है कि अगले 2 दिन भारी बारिश हो सकती है, जिसके चलते जिला प्रशासन ने लाउडस्पीकर के माध्यम से आम जनमानस को और साथ ही पर्यटकों से अनुरोध किया है कि 17 और 18 अक्टूबर को भारी आपदा और भूस्खलन होने की संभावना है, इसके चलते सभी लोग बेवजह इधर उधर की सैर ना करें।
पौड़ी के विकासखंड बोरीखाल स्थित सावली पंचपुरी में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी जयानंद भारती के 141वीं जयंती पर आयोजित होने वाले मेले में स्थानीय विधायक, प्रदेश के पर्यटन, लोक निर्माण, सिंचाई, धर्मस्व और संस्कृति मंत्री सतपाल महाराज बतौर मुख्य अतिथि पहुंचे, जहां सतपाल महाराज ने सावली पंचपुरी में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी Uttarakhand रत्न जयानंद भारती की 141वीं जयंती पर हर साल लगने वाले मेले का उद्घाटन करते हुए एक ओर जहां इस मेले को राजकीय मेला घोषित किया, तो वहीं दूसरी ओर उन्होंने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी के नेतृत्व में प्रदेश में होने वाले विकास कार्यों के विषय में भी जनता को विस्तार से जानकारी दी है। तो पौड़ी की तस्वीरें पंचपुरी हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण है। जयानंद भारती की जयंती पूरी तरह से राजकीय मेला घोषित कर दी गई है। नैनीताल में भी मौसम विभाग की भारी से भारी बारिश की चेतावनी के मद्देनजर जिलाधिकारी धीरज सिंह गब्रियाल ने 18 अक्टूबर को जिले के सभी स्कूल बंद रखने के निर्देश दिए थे। मौसम विभाग ने Uttarakhand में भारी बारिश और तेज हवाएं चलने की संभावना भी जताई थी, जिसको लेकर अलर्ट भी जारी किया गया था। जिलाधिकारी गब्रियाल ने पर्यटकों से पहाड़ों की ओर न जाने और आने वाले 2 दिन यथासंभव जो जहां है वहीं प्रवास करने की अपील की है। आने वाले समय में Uttarakhand में भारी बारिश की संभावना है, जिसके मद्देनजर तमाम जिलों में प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है। मुनादी करके सभी से ये कहा जा रहा है कि जो जहां है वो वहीं पर रहे, चाहे वो पर्यटक हो चाहे वो आम जनता हो। हरिद्वार में हिंदू रक्षा सेना के तत्वाधान में श्यामपुर गाजीवाली स्थित बालाजी धाम में हिंदू एकता महासम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें हिंदू हितों से जुड़े मुद्दों पर चर्चा की गई और कार्यकारिणी का विस्तार भी किया गया। इस मौके पर कार्यक्रम को संबोधित करते हुए हिंदू रक्षा सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष महामंडलेश्वर स्वामी प्रबोधानंद गिरी महाराज ने कहा है कि अब समय आ गया है कि सभी हिंदू संगठनों को इकट्ठा होकर अपने हितों के लिए आवाज उठानी होगी। एक बड़ी साजिश के तहत हिंदुओं को विदेशी और इस्लामिक ताकतों की तरफ से निशाना बनाया जा रहा है, जिसे अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो हरिद्वार में हिंदू एकता महासम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें तमाम साधु संत मौजूद रहे। इसी दौरान ये कहा गया है कि जो भी ताकतें हिंदुओं को लगातार टारगेट कर रही है, ऐसा नहीं होने दिया जाएगा। दरअसल हरिद्वार में हिंदू रक्षा सेना के तत्वाधान में श्यामापुर गाजीवाली स्थित बालाजी धाम में हिंदू एकता महासम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें हिंदू हितों से जुड़े मुद्दों पर भी चर्चा की गई।
वहीं कार्यकारिणी का विस्तार भी देखा गया। इस मौके पर कार्यक्रम को संबोधित भी करते हुए हिंदू रक्षा सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष महामंडलेश्वर स्वामी प्रबोधानंद गिरी महाराज ने कहा है कि अब समय है कि सभी हिंदू संगठन इकट्ठा हो जाएं और अपने हितों के लिए आवाज उठाएं। एक बड़ी साजिश के तहत हिंदुओं को विदेशी और इस्लामिक ताकतों की तरफ से निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन उसे अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
अभी आपको पता है कि दिल्ली बॉर्डर पर एक हिंदू को मार करके मुसलमान ने और उल्टा लटका दिया। कितना बीभत्स कांड है। अभी आपको पश्चिम बंगाल का पता ही है, पश्चिम बंगाल में बुरा हाल है। आप वहाँ पर देखिए, आए दिन मंदिरों को तोड़ा जा रहा है और खुलेआम मुसलमान गुंडागर्दी कर रहा है। अर्थात एक तरह जिहाद किया हुआ है। जिहाद माने हर काफिर को हत्या करने का षड्यंत्र जो है उसमें लगा हुआ है। ऐसे में हिंदू की सुरक्षा हो, हिंदू का संरक्षण हो, संवर्धन हो और सरकार भी हिंदुओं की चिंता करे।
लक्सर के कोतवाली थाना पथरी पुलिस और एसओजी की संयुक्त टीम ने लंबे समय से चोरी और लूट की घटना को अंजाम देने वाले 5 शातिर अपराधियों को लूट और चोरी के सामान के साथ गिरफ्तार कर लिया। वहीं अभी इन आरोपियों में से एक आरोपी फरार बताया जा रहा है, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। लक्सर में 5 शातिर अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया। पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी। काफी समय से इस गैंग की तलाश की जा रही थी।
पिछले कुछ दिनों में पथरी और लक्सर क्षेत्र में काफ़ी चोरी की घटनाएं हुई थी और इसके अतिरिक्त कुछ लूट की घटनाएं भी हुई थी जो पुलिस ने दर्ज की हैं। तो इन केसेस को वर्कआउट करने के लिए काफ़ी समय से थाना लक्सर, थाना पथरी और एसओजी हमारी जो देहात की है, तीनों लगे हुए थे। तो इसी क्रम में एक सफलता प्राप्त हुई है जिसमें कि एक गैंग के 5 लोग पकड़े गए हैं। ये लोग दिन में मोटरसाइकिल से गांव की रैकी करते थे, जो दूर दराज के गाँव मकान होते हैं या जो मकान अनअटेंडेड होते हैं उन मकानों के दिन में रैकी करके और रात में वहाँ पर ये चोरी की नीयत से घुसते थे और सामान चोरी करके ले जाते थे। अगर इस चोरी के दौरान कोई घर का सदस्य उठ गया या दिन में इनको लगा हो कि घर में कोई नहीं है, रात में पता चला कि घर में कोई आदमी रह रहा है, तो उसको ये बंधक भी बना लेते थे, यानी वो लूट की घटना फिर वहाँ पर हो जाती थी। तो इस गैंग के 5 लोग गिरफ्तार किए गए हैं, जिनमें से एक कबाड़ी भी है जो कबाड़ी का काम करता है और उसको ये अपना सारा सामान बेचते थे, जो उन सामानों को अलग अलग करके फिर आगे और कस्टमर्स को बेच दिया करता था।
मौसम विभाग की तरफ से जारी 2 दिन की भारी बारिश की चेतावनी को ध्यान में रखते हुए ऋषिकेश पुलिस ने शहर में ठहरे यात्रियों, पर्यटकों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सतर्क कर दिया है। पुलिस ने नदी किनारे घाटों और पहाड़ी क्षेत्रों में ना जाने के लोगों से अपील की है। मौसम विभाग की तरफ से भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है, जिससे कि गंगा और कई नदियों का जलस्तर बढ़ जाने और पहाड़ी इलाकों में भारी वर्षा के कारण भूस्खलन होने की संभावना बनी हुई है।
तो ऋषिकेश की तस्वीरें आप देख रहे हैं। प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट है। नदी किनारे या पहाड़ी क्षेत्रों में लोगों को नहीं जाने दिया जा रहा है। जो पर्यटक वहां पर पहुंचे हैं उनसे भी अपील की जा रही है कि वो कुछ दिन तक वहां ना जाएं, क्योंकि इस समय नदियां उफान पर हैं। भारी बारिश की वजह से कई जगहों पर भूस्खलन की स्थिति भी हो सकती है, पहाड़ों पर से पत्थर भी दरक सकते हैं। तो ऐसे में कोई बड़ा हादसा ना हो, इस वजह से प्रशासन पहले से ही मुस्तैद है। मौसम विभाग की तरफ से भारी बारिश की चेतावनी का असर बद्रीनाथ धाम में होने लगा है। पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के चलते यहां ऊपरी इलाकों में बर्फबारी तो निचले क्षेत्रों में बारिश होने से देवनगरी का तापमान नीचे चला गया है। मौसम के इस बदले मिजाज से कड़ाके की ठंड के चलते लोग अंगीठी और अलाव का सहारा ले रहे हैं। वहीं अलर्ट को ध्यान में रखते हुए जिलाधिकारी हिमांशु खुराना ने जिले में संचालित सभी शासकीय, गैर शासकीय निजी विद्यालयों और सभी महाविद्यालयों में अवकाश घोषित कर दिया। तो पहाड़ी इलाकों में लगातार बर्फबारी हो रही है, मैदानी इलाकों में भारी बारिश हो रही है, जिसके चलते मौसम के भी रंग बदले हुए नजर आ रहे हैं। कड़ाके की ठंड चमोली में पड़ती हुई नजर आ रही है।
मौसम विभाग द्वारा दी गई एडवाइजरी के क्रम में हैवी अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें भारी से बहुत भारी बारिश की आशंका है। तो उसको देखते हुए जो हमारा यात्रा मार्ग है उनमें हम सभी से अनुरोध कर रहे हैं कि आगामी 2 दिनों के लिए वे अपनी यात्रा को टाल दें। और जो लोग बद्रीनाथ पहुंच गए या पांडुकेश्वर पहुंच गए हैं उनसे अनुरोध किया जा रहा है कि वह जोशीमठ या किसी अन्य स्थान पर रुकने का कष्ट करें। साथ ही साथ कल मंडे के लिए हमने स्कूल्स को बंद करने का आदेश निर्गत कर दिया गया है। सभी से मेरी अपील है, अनुरोध है कि जहां पर हैं वहीं बने रहें और आगामी 1 से 2 दिन के लिए अपनी यात्रा को टालने का कष्ट करें।
ऊधम सिंह नगर जिले का पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र अब पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय नारायण दत्त तिवारी के नाम से जाना जाएगा। रविवार को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने औद्योगिक क्षेत्र का नामकरण स्वर्गीय तिवारी के नाम करने की घोषणा कर दी है। सीएम धामी ने कहा है कि स्वर्गीय नारायण दत्त तिवारी ने uttar pradesh Uttarakhand के मुख्यमंत्री के साथ केंद्रीय मंत्री के रूप में राज्य के सर्वांगीण विकास के लिए प्रयास किए। तभी तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने राज्य को औद्योगिक पैकेज दिया था। उस समय नारायण दत्त तिवारी ही मुख्यमंत्री थे। सीएम ने कहा कि दलगत राजनीति से ऊपर उठकर पंडित नारायण दत्त तिवारी के राज्य के प्रति योगदान को सम्मानित करने और उनके प्रति कृतज्ञता व्यक्त करने के लिए पंतनगर औद्योगिक क्षेत्र का नामकरण उनके नाम पर किया जाएगा।
Uttarakhand हॉकी संघ की तरफ से हरिद्वार के गांव गढ़मीरपुर की दिव्या बर्मन सहित 7 हॉकी खिलाड़ियों का नेशनल चैंपियनशिप खेल में चयन हो गया है। दिव्या बर्मन सहित सभी चयनित हॉकी खिलाड़ियों के घर पर खुशी का माहौल है। हॉकी खिलाड़ी आने वाले 20 अक्टूबर को झांसी में होने वाले हॉकी नेशनल चैंपियनशिप में भाग लेंगे। जिन हॉकी खिलाड़ियों को नेशनल चैंपियनशिप में खेलने के लिए चयनित किया गया, उसमें 3 रोशनाबाद, 4 हॉकी छात्रावास रोशनाबाद की लड़कियां शामिल बताई जा रही हैं। तो हरिद्वार की तस्वीरें आप देख रहे हैं। Uttarakhand में 7 खिलाड़ियों का चयन हुआ है और ऐसे में खिलाड़ियों के चेहरे काफी खुश नजर आ रहे हैं। चमोली जिले का विकासखंड थराली का गांव पेनगढ़ के पीछे पहाड़ पर सन 2013 से ही बनी बड़ी बड़ी दरारों से उत्पन्न होने वाले खतरे को भांपते हुए गांव में रह रहे परिवारों ने शनिवार सुबह से ही अपने घर छोड़ने शुरू कर दिए। इस वजह से रविवार दोपहर अचानक पहाड़ पर बनी दरारों के चटकने और भारी भूस्खलन से गांव की ओर गिरने वाले बड़े बड़े बोल्डरों और मलबे की चपेट में आने से ग्रामीण बाल बाल बच गए। इसकी सूचना मिलते ही प्रशासनिक अमला भी मौके पर पहुंच गया और ग्रामीणों को वैकल्पिक व्यवस्था पर प्राथमिकी विद्यालय और अन्य स्थानों पर रखा गया। रविवार को प्रशासन ने यहां के ग्रामीणों को राशन, टेंट आदि वितरित किए, गांव की तरफ ना जाने की हिदायत दी है। बता दें कि पेनगढ़ गांव के पीछे पहाड़ी पर सन 2013 से भी दरारें पड़नी शुरू हो गई थी। यहाँ के लोगों ने प्रशासन को इसकी सूचना दी थी और तब प्रशासन की ओर से भूगर्भीय वैज्ञानिकों की टीम ने यहाँ का सर्वेक्षण भी किया, लेकिन ग्रामीण आरोप लगाते हैं कि उसके बाद यहाँ सुरक्षा संबंधी कोई कार्रवाई नहीं की गई, जिसका दंश आज भी यहाँ के लोगों को झेलना पड़ रहा है। उपरोक्त सभी समस्याओं को लेकर उप जिलाधिकारी ने कहा है कि अभी 18 परिवारों को वैकल्पिक व्यवस्था पर विद्यालय और टेंट में रखा गया है, जबकि 10 परिवार वर्तमान में गांव से बाहर हैं। वे भी विस्थापन की श्रेणी में हैं और 10 परिवारों की मवेशियों के लिए भी टेंट की व्यवस्था की जा रही है। और पुनः भूगर्भीय वैज्ञानिकों को बुलाकर यहां सर्वेक्षण कराने के बाद सामने आने वाले परिणामों को देखते हुए ग्रामीणों को अन्यंत्र विस्थापन आदि की कार्रवाई भी की जाएगी।
जी क्या कहें, हमारे समझ में तो कोई बात ही नहीं आ रही कि हम क्या कहें, क्या करें, कहाँ हम जाएं। सारे आज तक हम सुनते थे कि लोग बेघर हो रहे हैं, आज हमारे सामने ही ये घटना घट चुकी है। हमने कभी सपनों में भी नहीं सोचा था कि हमारे साथ ऐसा होगा। हमारे गाय, बच्चियाँ, बच्चे, बुजुर्ग सब बेघर होते नजर आ रहे हैं हमें। आज तक तो लोग कहते थे कि यहाँ बेघर हो रहे, वहाँ बेघर हो रहे, लेकिन आज हमारे सामने ऐसी घटना घट चुकी है कि जिसका ना कोई विवरण कर सकते हैं और ना हम उसके बारे में कुछ बता सकते हैं। क्या।
हम लोगों को ये इस जगह पे रहने के लायक ये गांव रहने गया है। मेन तो हमारा घर है, मेरे पास 3 छोटे बच्चे भी हैं, गाय है जिसको आजकल ही जिसका बच्चा होना है, और एक बूढ़ी सास है कम से कम 80-82 साल की। इन लोगों को मैंने किसी दूसरे के घर पे शिफ्ट कर दिया था। और ऊपर से गाय बछड़ी लेके कहाँ जाऊँ, घर है पूरा सामान भरा हुआ है, इतना सामान लेके कहाँ जाऊँ। उधर से गौशाला में शिफ्ट हुए तो वहाँ पे भी आ रहे पत्थर, ऊपर से पत्थर गिर रहे हैं, वहाँ पे भी हम लोगों को बराबर डर बना हुआ है।
पहले भी इसमें जो ये स्लाइडिंग जोन हो रहा है, जो इसमें प्रेजेंट टाइम में जिसने ज़्यादा भयानक रूप ले लिया है, इससे पहले भी यहाँ पे जियोलॉजिस्ट लोग आए थे और उन्होंने कहा था कि ये ज़्यादा नहीं होगा, मतलब उन्होंने इसके लिए ज़्यादा नहीं होगा। बरसात में क्या हुआ कि जो ये क्रैश हुआ उससे क्या हो गई, दरारें पड़ गई और दरारों में क्या हो गया, पानी भर गया। पानी भरने से क्या हुआ कि वहाँ जो धूप में पानी का वाष्प बना और उससे इसने क्या कर लिया, फटना शुरू कर दिया।
पैनगढ़ में कल दिन में ये एक पहाड़ी के दरकने की सूचना मिली है हमें, तो लगभग 18 परिवार प्रभावित हो रखे हैं। 18 परिवारों को अभी राहत सामग्री दी गई है, जिसमें टेंट और तिरपाल और राशन किट ये हमने प्रशासन की तरफ से मुहैया कराया गया है। रही बात विस्थापन की, विस्थापन के लिए भूगर्भ वैज्ञानिक को बुलाया जाएगा यहाँ पर और भूगर्भ वैज्ञानिक से सर्वे करवाने के उपरांत then उस पर डिसीजन लिया जाएगा। फिलहाल अभी ग्रामीणों को जो प्रभावित परिवार हैं उनको निर्देशित किया है कि वो लोग किसी सुरक्षित स्थान, जैसे कि ये जो गधेरा है इसके दूसरी साइड में आ जाएं और जो अपने टेंट हैं वो वहीं पे स्थापित करें।
यहाँ पर पूर्व में भी एक बार यहाँ पर लैंडस्लाइड हुआ था और उसके बाद यहाँ पर भूगर्भ की सर्वे की गई थी और भूगर्भ ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि इसकी ट्रीटमेंट की आवश्यकता है। और उसके बाद जो है ये कुछ समय तो रुका रहा, लेकिन इस समय फिर से ये एक्टिव होगी लैंडस्लाइड। और यहाँ पर कल लगभग लगभग 40-50 परिवार हैं कि जो खतरे की जद में हैं। मैंने कल SDM साहब से बात की और उन्होंने कहा कि तुरंत, मैंने कहा इनको विस्थापन किया जाए और तब से तात्कालिक व्यवस्था की जाए इनके जानवरों के लिए। तो अभी प्रशासन टेंट की व्यवस्था कर रहा है, तिरपाल दे रहे हैं और स्कूलों में जो स्कूल हमारे पास यहाँ पर दो हैं, उन स्कूलों में इन परिवारों को शिफ्ट किया जाए।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।